कि घर पे बैठा हुआ था एकदम से रात को बारा बजे प्लान मना कि कई घूमने चलते हैं क्योंकि गर्म बहुत जादा हो रही है तो में को समझ में नहीं आ रहा था कहां जाए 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 बैसे तो मेरा मैं डलोजी जाने का था और एक ऑप्शन शुम्ला भी रखा था कि कोई सीन भी होगा तो सुम्ला चला जाओ घूँ आर मैं आयस बिकित अब यहां पर प्ठान कोर्ट की बस मिल गई पतान कोर्ट से आपको डलोजी की बस मिल जाएगी डाकी जो डलोजी है डारेक्ट बस मिली चक्ती ती लेकिन विदाउट प्लान में जा रहा हो तो सबलेग जो कि जम्मू तक जाती है, बागी मुझे पठान कोट बीच में उतार देगी, और रात के एक बज रहे हैं, तो दस ग्यारा बजे तक पहुंच जाएगी पठान कोट, फिर उसके बाद हम लेंगे वहां से डनोजी की बस, तो भी चलो बस में चलते हैं, और बैठते हैं थोड और अबी तक और बस जो है, ठीठ ठाक है, इतनी कमफटेवल नहीं है, बड़ फिक सोगे हैं, सुबह के बज गया है, पॉने छे और अभी कहीं पे बीच में रोका है डावे पे, चाह पानी पीने के लिए, खाने के लिए, और नीन से खराबती तो रात में कोई वीडियो न पानी बनाई है, और अभी रोड पे हैं, यहां पे, पैयार, देखो, यहां से कितना टाइम लगता है, मेरे क्यालते दस वजे के आज-पास पहुंचेगा पतान कूट, उसके बाद वहां से लेंगे डलोजी कि बस रात में कोई रिकॉर्ड ने कि अंदेरे में, नीन भी आर आपो, और भी आप लेंगे आपको यहां मेरा एक्स्पीरियन्स खराबता तो इसका मलत यह निया, कि सब का घ्राबी हो, आप लोग हापी सकते हो कि आपको यह था वोड़ी है, वोड़ी देख रहे हो यह बच्चे यहां के, बसमें हमें दो बच्चे मिले हैं, बसमें दो तेलोग मार रहे हैं इसक्ड आम यूर डाइड आयम यूड एड वाई कितने साल के अभी आठ आठ साल के आइ एड पर्ट राग ये जालो बड़ीया भाई इशारे करना हो बोबाल है यह डालोग मार रहे है और यह दीपम है यह कट कैसे लग गया भाई यह कटिंगा अच्छा इससाइड यह अच्छा यह यह इधर भी यह अरे भाई भाई मोगना राच को जाए रहे हुआ तो आखों में नीन लिए और शरीर पर थकावट लिए हम निकल जाते हैं दुबारा से पठान कोट की तरफ और सुबह की जो ठंडी ठंडी हबा है वो खिड़की खोल के जो चेहरे पर लग रही थी उसका एहसास ही कुछ अलग था और बच्चे साइड में बैठे हुए तो वह भी हसी मजाग कर रहे थे तो हम इसके बाद सीधा पहुंच जाते हैं पठान को तो अभी उतार दो में डोड पे महां से मैं आया हूं बस्टेंड पठान कोट बस्टेंड यह दिखो यह पस्टेंड यहां वाह से मलब तीन-चार किलोमेटर की दूरी पर यहां से तीस रुपे लिए है मेरे से आटो वाली ने और अभी यहां से हम लेंगे डलोजी की बस से लोजी की बस यहां से मिल जाएगि अपको बस्सटेंड से उभी चलते अंदर दिखते हैं तो यह पत्ठान कोट का बस्टेंड सारी बस्टेंड यहीं खड़ी है गोश्मेंट भी तो मेरे brigade 30 भी बस होंगी सारी भासें से पठान कोट में बहुत गर्मी है यह मलब ग्रीनरी तो है लेकिन गर्म बहुत जाद है दिल्ली जितने ही नहीं है लेकिन अच्छी खासी है भाई तो पठान कोट से डलोजी की बस की टिकट ले लिए मैंने यह बस की टिकट है और यह टिकट बिरको पढ़िए 140 उर्पे की तो दिल्ली से पठान कोट 625 तीस उर्पे और यहां तक आने के और 140 है किसने हुए जोड़ लेना बाकी बता जिया 125 की है जलोजी बता रहे 3 गंटे बहुत जाएगी और यह वाली बस है कि अधान कोट आई एस्वी टीवी बहुत बड़ा है मतलब यहां पर हर जागी बस आपको मिल जागी दिली की मिल जाएगी अलम हर पांदास मिन पर बस चलते रहते हैं डलोजी की भी ना तो बस में बैठ गया है और यहां पर फुल पं अबर्ण बच गया है और यहीं टाइम पास अजमेंट में चल जाएगी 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 अजया हुआ है अब अब यहां रास्ते बें बस रुक हुए कुछ खाने पीने के लिए और दलोजी रोड पे है जगह का नाम है दूनेरा दूनेरा में रुकी होगी है दस मीट के लिए कुछ पा पी रहे है रिफ्रेश्मेंट ले रहे हैं और यहां से 20-25 क्लिमेटर और है मेरे गाव से डलोजी फिर भी यहार गर्मी बहुत तेज है इतनी पास पहुचके फिर अब पता नहीं देखो के लोजी में कैसा मौसम हो तो पते तेलेगा उपर जाके है मौसम भी हलका हलका ठंडा होने लगता है और वह फील होने लगता है कि हम किसी हिर स्टेशन पे जा रहे हैं तो अभी चलो चार वजे के असपास मैं पहुंच गया था डलोजी और रूम मैंने ले लिए रूम अभी आपको दिखाऊंगा है भूख बहुत ते जगी है कु अगलिया यहां की और मौसम ठीक ठाक है ज्यादा थंडा नहीं है बट हाँ इतना है स्ट्र जैकेट की जरूरी नहीं बढ़ रही है भी मुझे इतना है कि मतलब गर्मी नहीं लग रही है बस इतना है और यह यहां का बस्टेंड है फिलाल तो एक ही बस खड़ी अभी और ए अब आई अभी वह तो स्कूल की बस है अब हम कुछ देख रहें कुह सस्ता और अच्छा खाने को मिल जए है दिखते हैं मिलता है नहीं और यहां तो यहां ज़्यार कुछ खाने बार दिख नहीं रहे इतना खास गर मैं लास्ट नमनाली गया ता उससे कंपेर करूं तो मना पर यह बढ़िए भी ठीक ही है जो है मैं इधर की साइट जा रहा है इतर बता रहे कुछ नहीं है मुझे इधर जाना है कल देखतों घूमने फिरने के लिए मैं स्कूटी या फिर बाइक करूंगा मुझे सही लगता है स्कूटी और भाइक भी तो बता रहे हैं यहां उपर जाके माल रोड दो किलो मेटर आगे देखते हैं यह नान मंगा है और नान के साथ सब्जी है छोले की और यह चटनी पचास रुपे का नान है बहुत हैवी है खांके पीट बर जाएगा और भूपी रही है आगे आँ रूम में और यह है अपना रूम यह बैट है यह कंबल है हाला कि इसी कोई जरूरी मुझे लगनी लिए और यह अपना रूम है और यहां से व्यू के नाम पर होटल है सारे अब कल देखते हैं आगे कुछ मिल जाएगा मैं वाटर फॉल ढूंड रहा हूं मौसम के बारे में बताओं तो मौसम यार देखो डूंट कवर दी जजबाए बुक अगले दिन बहुत ही ठंडा मौसम हो गया था चिल्ड मौसम हो गया था स्वेटर जैकेट होगे रख के ले जाना जैली से आप जारे हो डलहोजी तो आप ऐसा भी कर सकते हो ट्रेन ले सकत हो कोई option ना बचे तो कश्मीरी गेट जाओ सीधे वहां पता अगरो डलहोजी की बस मिल रही या नहीं मिल रही नहीं तो पठान कोट तक बस से जाओ यह वहां से डलहोजी की बस हर 15-15 मिंट में चलती है isbt पठान कोट से तो वहां से आप ले सकते हो बागी मेरा जो खर्च यह आप जाके देख लेना तेरे की चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन पर आल दबा देना और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो और फैमिडी फ्रेंड्स के साथ शेयर करो प्लैन मना वहां का हनीमून के लिए अच्छी जगत लोजी चलो मिलते है नेक् बबाई लव यह और लव यह सो मच बाई